दोस्तो जो आदमी शराब नहीं पीता उसको कहते हैं टी टोटलर टी टोटलर होना बहुत ही अच्छी बात है अगर आप शराब नहीं पी रहे हैं कुछ भी मिस नहीं कर रहे हैं सेयत अच्छी बनी रहेगी तो आज बात करूँगा टी टोटलर ये टर्म कहां से आया tea totaler आया 1920s और 1930s में जब अमेरिका में prohibition था, अमेरिका में शराब बन थी, तब था वो movement, temperance movement बोलते थे, temperance मतलब self-control है एक तरीके से, तो वो कहते थे कि शराब को ban कर दो और उस movement को बोलते थे temperance movement, तो tea totaler में जो tea है, वो आता है temperance से और totaler है, जो totally involved था, दारू बंदी के against, तो tea totaler उसे कहते थे, जो दारू के against था और दारू बंदी चाहता था, तो वो tea totaler term रहे गया, इतना use नहीं होता, बट आज भी, जो नहीं पीते, tea totaler कभी कभार वो word आ जाता है, tea totaler, cheers.